नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहाँ पर एक एक करके दिन भर की सभी बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएँगे, जहाँ पर दोस्तों जानेंगे पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त ने खोली है बीजेपी की पोल, कैसे सारे बड़े चुनाव आसानी से जीत रही है भाजपा, दे दिए हैं सारे सबूत। Rahul Gandhi से लेकर के खड़गे भी हैरान, अब होगा यहाँ पर बड़ा आंदोलन, ईवीएम की छुट्टी होना तय। तो वहीं जानेंगे खबर में कि वसुंधरा राजे ने बीजेपी का प्रस्ताव ठुकराया है, नड्डा को फोन लगा करके कर दिया है बड़ा ऐलान विधायक बागी। इसके साथ ही दोस्तों खबर को विस्तार से जानेंगे तो वहीं बताएँगे कि 370 पर फैसला देते हुए CJI सहित पाँच जजों का चुनाव आयोग को और केंद्र को अल्टीमेटम, क्या कुछ कहना है? 370 पर सुप्रीम कोर्ट का अल्टीमेटम क्या दिया है, विस्तार से आप तक खबर पहुंचाएँगे। इसके साथ ही दोस्तों 50 से 60 विधायक खरीद करके सरकार गिराने की तैयारी में बीजेपी। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएँगे आगे इसी वीडियो में। दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी यही मानते हैं कि देश में चुनाव ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर के जरिए होना चाहिए तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर ही कीजिएगा। दोस्तों वी सपोर्ट बैलेट पेपर, जो पहली बड़ी खबर आ रही है बताते चलें। ईवीएम पर बैन आखिर क्यों जरूरी है? पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त एस वाई कुरैशी ने किया है बड़ा दावा, कहा कुछ वीवीपैट का खराब होना सामान्य है, लेकिन साढ़े छह लाख वीवीपैट खराब निकलना यह एक गंभीर मामला है। यह यहां पर कहना है पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त का। चुनाव आयोग लगातार दावे करता है कि ईवीएम को हैक नहीं किया जा सकता है, लेकिन पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं एस वाई कुरैशी, उन्होंने बड़ा खुलासा कर दिया है। और वहीं 19 लाख ईवीएम जो गायब हुई थी उसको लेकर के भी उनका कहना है कि यह मामला काफी गंभीर है, लेकिन इसकी ओर कोई ध्यान ही नहीं देता है। इतना ही नहीं, आप लोगों को बताते चले पूरे मामले पर एक यूजर ने कहा है कि जब देश में भारत जोड़ो यात्रा हो सकती है तो ईवीएम छोड़ो आंदोलन आखिर क्यों नहीं होता है? कृपया ईवीएम का विरोध करने वाले दल इसका जवाब दें। Rahul Gandhi को इस आंदोलन का नेतृत्व करना चाहिए और सभी विपक्षी पार्टियों को एकजुट होकर के मांग करनी चाहिए कि चुनाव होगा तो बैलेट पेपर के ही जरिए होगा, वरना हम चुनाव में भाग ही नहीं लेंगे। ये यहां पर चुनाव आयोग से कहना चाहिए। ऐसा यहां पर सोशल मीडिया पर यूजर्स की राय भी सामने निकल के आई है। दोस्तों देख सकते हैं कि काफी गंभीर यहां पर आरोप लगा दिया है कि वीवीपैट ही खराब है, साढ़े छह लाख से भी ज्यादा एस वाई कुरैशी का कहना है। और उनका कहना है कि जब यहां पर ईवीएम एक मशीन है तो वो आखिर है कैसे नहीं हो सकती है। दोस्तों अगर आप लोग भी यही चाहते हैं कि देश में Rahul Gandhi एक यहां पर आंदोलन खड़ा करें ईवीएम के विरोध में, तो वीडियो को लाइक करके अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। अगली जो खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं।
जेपी नड्डा को फोन करके वसुंधरा राजे ने एक साल के लिए मांगा है राजस्थान का मुख्यमंत्री पद। स्पीकर बनने से किया है साफ इनकार, बीजेपी का प्रस्ताव ठुकराया है, दे दी है बड़ी चेतावनी। सूत्रों के अनुसार बड़ी खबर, राजस्थान के अंदर हलचल तेज हो गई है मुख्यमंत्री के पद को लेकर के, और इस बीच बीजेपी की कद्दावर नेता और राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने बीजेपी से अनोखी मांग की है। सूत्रों का कहना है कि वसुंधरा राजे सिंधिया ने पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व से एक साल के लिए राजस्थान का मुख्यमंत्री उन्हें ही बनाने की मांग की है। इसके बाद वो खुद इस पद को छोड़ देंगी। हालाँकि इसी के साथ सूत्रों ने यह भी बताया है कि पार्टी नेतृत्व ने उन्हें स्पीकर बनाने की पेशकश की थी। सूत्रों का कहना है कि उन्होंने स्पीकर यहां पर बनाने के पार्टी के प्रस्ताव को पूरी तरीके से यहां पर खारिज कर दिया है, इनकार कर दिया है स्पीकर बनने से। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से उन्हें ही मुख्यमंत्री बनाने का निवेदन किया है। इसके साथ ही साथ वसुंधरा राजे ने उन्हें विधायकों से अलग ना मुलाकात करने की भी सलाह दे दी है। ये यहां पर देख सकते हैं कि वसुंधरा राजे ने अपने तेवर अब बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व को दिखा दिए हैं और दो टूक कह दिया है कि मुख्यमंत्री बनूंगी तो मैं ही बनूंगी, स्पीकर नहीं बनूंगी। ये यहां पर देख सकते हैं कि बीजेपी के अंदर अब पूरी तरीके से बगावत भी देखने को मिल सकती है जल्द ही दोस्तों। इसके साथ ही जो अगली खबर आ रही है बेहद ही चौंकाने वाली है। सुप्रीम कोर्ट के पांच जजों की संवैधानिक बेंच का फैसला, आर्टिकल 370 हटाना सही लेकिन चुनाव करवाओ और राज्य का दर्जा दो। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट का आदेश कि 30 सितंबर 2024 तक प्रदेश में हो चुनाव, जम्मू कश्मीर को मिले पूर्ण राज्य का दर्जा। जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 को हटाने के खिलाफ दायर की गई याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फैसले को सही ठहराया और कहा कि यह संवैधानिक तौर पर सही है। राष्ट्रपति को केंद्र की सहमति से यह फैसला लेने का अधिकार है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर में चुनाव कराने का भी निर्देश दे दिया है। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, आर्टिकल 370 पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से उमर अब्दुल्ला निराश, महबूबा मुफ्ती बोली हिम्मत न हारे लोग। और वहीं कांग्रेस ने की है जल्द चुनाव कराने की मांग। उमर अब्दुल्ला ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कहा है कि निराश हूं लेकिन लंबी लड़ाई के लिए तैयार हूं। ये यहां पर उमर अब्दुल्ला का बयान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सामने निकल के आया है दोस्तों। तो वहीं अगली जो खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं।
पैसे के दम पर सरकार गिराने की तैयारी में बीजेपी 50 से 60 विधायकों के साथ में बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कर्नाटक के एक मंत्री। पूर्व मुख्यमंत्री कुमार स्वामी का दावा, कहा जल्द ही गिरने वाली है सिद्धारमैया सरकार। जी हां दोस्तों, जब से कर्नाटक के अंदर बीजेपी की सत्ता गई है और कांग्रेस की प्रचंड बहुमत की सरकार बनी है, तब से ही बीजेपी यहां पर तमाम तरह के हथकंडे अपना रही है। कांग्रेस की सरकार को गिराने के लिए ऑपरेशन लोटस चलाया जाता है, लेकिन उसमें बीजेपी सफल नहीं हो पाती है। और इस बीच बड़ी खबर आई है दोस्तों, बताते चलें, जेडीएस के नेता एचडी कुमार स्वामी ने ऐसा दावा किया है कि जिसके बाद कर्नाटक की राजनीति में हड़कंप मच गया है। पूर्व मुख्यमंत्री कुमार स्वामी ने दावा किया है कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार जल्द ही गिर जाएगी। उन्होंने कहा है कि सत्तारूढ़ कांग्रेस के एक प्रभावशाली मंत्री केंद्र के द्वारा उनके खिलाफ दर्ज मामलों से बचना चाहते हैं, जिसकी वजह से वह बीजेपी का दामन थाम सकते हैं और इसके साथ ही उनके साथ में 50 से 60 विधायक भी आएंगे, जिससे कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी। ये यहां पर दावा किया है कुमार स्वामी ने। देख सकते हैं कि कुमार स्वामी जो कि यहां पर बीजेपी के ही सहयोगी हैं, एनडीए का हिस्सा है, उन्होंने ही दावा कर दिया है, केंद्र की पोल खोल दी है कि यहां पर केंद्रीय एजेंसियों के द्वारा जो मामले दर्ज किए जाते हैं उसके यहां पर दबाव के कारण ही विपक्षी नेता पार्टी छोड़ करके बीजेपी थाम लेते हैं, उसके बाद में वे यहां पर क्लीन चिट पा जाते हैं। ये यहां पर दोस्तों बड़ी खबर सामने निकल के आई है। अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। महुआ मोइत्रा पहुंची हैं सुप्रीम कोर्ट। जी हां दोस्तों, टीएमसी की नेता महुआ मोइत्रा ने लोकसभा की सदस्यता रद्द करने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे दी है। कैश फॉर क्वेरी मामले में एथिक्स कमेटी की सिफारिश के बाद में महुआ मोइत्रा की संसद की सदस्यता रद्द कर दी गई थी। दरअसल महुआ मोइत्रा पर पैसे लेकर के संसद में सवाल पूछने के आरोप लगे थे, लेकिन यहां पर महुआ मोइत्रा का कहना है कि उनकी यहां पर कोई भी बात नहीं सुनी गई और उनके ऊपर जो भी आरोप लगाए गए वे पूरी तरह से बेबुनियाद हैं। इसके साथ ही महुआ पर अपने दोस्त हीरा नंदानी को संसद की लॉगिन आईडी और पासवर्ड शेयर करने का भी आरोप लगा था। एथिक्स कमेटी ने इन आरोपों को सही बताया था, जिसके बाद महुआ मोइत्रा की सांसदी रद्द कर दी गई थी। और अब यहां पर देख सकते हैं कि महुआ मोइत्रा पहुंच गई हैं सुप्रीम कोर्ट में और सांसदी रद्द करने के फैसले को दे दी है चुनौती। इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक दोस्तों पहुंचाए। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को दोस्तों मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। और चैनल पर रहे तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।